नमस्कार संबीदा करमचारी आउट्सोर्स कर्मी दैनिक कर्मी साथियो आपका एक बार फीर हमारे चैनल पर करांतिकारी अभिननदन है स्वागत है दोस्तों आप सभी को जो है कि दिवाली की हार्दिक बधाई और सुब कमनाओं के साथ अगरिम बधाई देते हुए कामना करते हैं कि दिवाली का परब आप लोगों के जीवन में खुसियों का और हर्श का उलास का जो है कि महाल लेकर साबित हो और आप लोगों को सारी मनोकामनाओं को सरकार पूरा करे दोस्तों आज आप लोगों के उजवल भविस के संबंद में की जा रही करजवाही की जनकारी लेने हेतू हमारे सुतरों ने केंद्रिये कैबिनेट सेक्रेटेरिये डिपार्ट्मेंट के जो है कि परधान सची उसे संपर का स्थापीद कर ये सिधार्त से जनकारी प्राप्त क उनसे जो है कि जनकारी प्राप्त करने के करम में बहुत सारी बातों का जो है कि जनकारी प्राप्त हुआ है। सरकार को दे रहें और सरकार जो है कि सकरात्मक रूख अपनाते हुए पिछले वर्स बहुत सारे संबीदा कर्मी आउट्सोर्स कर्मी और दैनी कर्मियों के मामलों का संग्यान ले चुकी है जिसमें कुछ संबीदा कर्मियों का बेतन बिरिधी हुआ आपने देखा उसी परका जो है कि आप सभी का भी बेतन बिरिधी सरकार करने जा रही है बिहार सरकार के मुखमंत्री नितिस कुमार ने नारा दिया है दस लाख रोजगार दस लाख नौकरी और संबीदा कर्मी के जीवन का कल्यान सरकार करेगी किन्तु जो है कि इसमें विपक्ष की भूमी का भी अ संबिदा कर्मियों के जीवन में उजियारा फैलाने हैं तो कोई भी पर्यास नहीं किया जिसकी वज़ा से मामले तो ठंडे पड़ रहे थे किन्तु हम लगातार इसको हवा देकर जो है कि संबिदा कर्मियों की बात को सरकार तक पहुचाए और आज भी जो है कि पहुचाने का काम कर रहे हैं और उनसे संपर्क स्थापित कर संबिदा नियोजित कर्मियों के जीवन में उजियारा फैलाने हैं तो सरकार द्वारा किये जा रहे हैं कार्जों का जो है कि जैजा लिया और जैजा लेने के करम में बिहार के मुख सचीव एस सिधार्थ के द्वारा जो है कि बताया गया कि बहुँ जल्द सम्विदा नियोजित कर्मी、 आॉट्सोर्स कर्मी और दैनी कर्मीओं के सारे कार जो लम्बित पड़े हुए हैं उसका निसपादन बीहार सरकार करने जा रही है बिहार सरकार की सोच है कि संबिदा कर्मी का बेतन 35,000 आउट्सोर्स कर्मी का बेतन लग 30,000 और दैनी कर्मियों को 783 रुपे नियुंतम मजदूरी की दरे देने हेतु जो है कि नियम बना कर उसे लागू किया जाए इस कड़ी में बिहार सरकार सबसे पहले जो है कि ग्राम कचहरी सचीव नियमित्र रात्री परहरी बिजली बिभाग मानोबल किसान सलाकार रसोया और जो है कि ICT इंस्ट्रक्चर और जो है कि आपको बताते चले BDMC डाटा इंट्री अपरेटर स्वक्षता परवेक्षक स्वक कर्मी किसान सलाकार इंद्रावा सहायक पंचायत रोजगार सचीव सहित जो है कि लाखों पदों पर कार्ज कर रहे 2007 से और उसके बाद के वर्सों में नियोजित निती सरकार के कर्ज़काल में नियोजित संभिदा कर्मियों का कल्यान सरकार करेगी साथ ही साथ आउट्सोर्स कर्मियों का सेवा अस्थाई सेवा समायोजन की मांग को पूरा करेगी यहां तक कि बिहार होमगाड के जो लोग है जो चैनित लोग है गिरीह रक्षा वाहनी होमगाड के लोग उनको भी समायोजन कर जो है कि लाब देगी बिहार में लाखों की संखिया में डॉक्टर और इंजिनियर और परफेसर संबीदा पर कार्ज कर रहे हैं इन सब की सिधारत के द्वारा नियमित करेगी और ये सब कुछ करने की बात बिहार सरकार के कैबिनेट सेक्रेटेरियेट डिपार्टमेंट के अपर मुक्स अचिव ये सिधार्थ के द्वारा बताई जा रही है सिर्येस सिधार्त ने जो है कि हमारे सुत्रों को बताए है कि संभिदा नियोजित कर्मी आउट्सोर्स कर्मी दैनी कर्मी का बेतन बिरीधी का मामला इस वर्ष चुनाओं के पूर्व जो है कि सरकार निप्टा देगी और तमाम लोगों को जो है कि तोपे के रूप में, उपह के रूप में बढ़े हुए मांदे का गीफ्ट सरकार दे कर इन लोगों की मांगों को पूरा करेगी सरकार का रूख सकरात्मक है फिर भी संबीदा पर नियोजित कर्मी कुछ साथ ही जो है कि नकरात्मक बाते सोच रहे हैं उन्हें लगता है कि अब वो अफस चुके हैं उनका जो है कि अब कुछ नहीं होगा तो यह जो है कि उनके मति भरम इसको कहा जा सकता है यह उनकी मांसी की स्तिती है ऐसा जो है कि हकिकत नहीं है कोई भी संबीदा कर्मी छोटा हो या बड़ा चाहे किसी भी विभाग में दैनी कर्मी हो आउट्सोर्स कर्मी हो सभी लोगों को ज सार सब को छो है कि बेतन की बड़ातरी की लाभ मिलना ही चाहिए जिस तरह विकास मित्रों को बारह हजार से पचीस घार रुपए तक का मंदे और साथ में जो है कि ग्राम कचहरी सचीव नियायमित्र BDMC डाटा इंट्री अपरेटर आई सीटी इंस्ट्रक्चर बीजली बिवाग मानोबल रात्री परहरी पंचायत रोजगार सचीव इंद्रावा सहाइक आई सीटी इंस्ट्रक्चर और जो है कि तमाम कर्मियों को लाभूसी परकार देकर और चवगूना से चवगूना बिरी देकर उन्हें जो है कि 30 से 35 जार की सिरेनी में लाकर और तमाम तरह की सुविधाओं से लेस करने के काम बिहार की सरकार को